हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं साग्नि स्वेदन, जो कि तेरह प्रकार के होते हैं, उनको याद करने की ट्रिक के बारे में। दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो साग्नि स्वेदन होते हैं तेरह प्रकार के होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। फिर उसके बाद क्या करना है, सबसे पहले चार नाम आपको राइमिंग में याद कर लेना है, कुटी, कुंभी, कूप और करशु। क्या याद करना है दोस्तों? कुटी, कुंभी, कूप और करशु। अब दोस्तों अग्नि के अंदर आप इसको कैसे याद करोगे, साग्नि स्वेदन के अंदर कैसे याद करोगे? तो जो भी अग्नि होती है उसे हम कहाँ जलाते हैं? कुटी के अंदर, घर के अंदर। तो सबसे पहला नाम क्या होगा? कुटी। उसके बाद आप राइमिंग में याद कर लें, कुटी, कुंभी, कूप, करशु। अब क्या करना है, चार नाम हमें याद हो गए, बाकी के नौ याद करने के लिए आपको एक ट्रिक लगाना है। ट्रिक है संजना भूमि पर अग्नि जलाती है। अब दोस्तों जैसा कि हम बात कर रहे हैं साग्नि स्वेदन है, जिसके अंदर क्या हो, अग्नि हो, ऐसा स्वेदन जिसके अंदर क्या हो, अग्नि हो। तो यहाँ पर हमने ट्रिक भी कैसी लगाई है कि जिसके अंदर अग्नि हो। तो यहाँ पर हमने ट्रिक याद करा, संजना भूमि पर अग्नि जलाती है। अब आपको इससे कैसे याद करना है, संजना के स से याद करना है शंकर, ज से याद करना है जैनताक और ना से याद करना है नाड़ी। उसके बाद भूमि वर्ड से भू से हमें याद करना है भूस्वेदन। उसके बाद जो पर वर्ड है उससे आपको दो याद करना है, प्रस्तर और परिषेक। देन आगे बात करें तो अग्नि से याद करना है आपको दो, अवगाहन और अश्मघन। उसके बाद जो है है उससे याद करना है होलाक स्वेदन। तो इस तरह से इस ट्रिक से आपको तेरह प्रकार के स्वेदन बड़ी आसानी से याद हो जाएंगे। आगे बात करते हैं दोस्तों निराग्नि स्वेदन की कि इनको कैसे याद करना है। तो दोस्तों इससे पहले जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज़ लाइक कर दीजिए, और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अब बात कर रहे हैं हम निराग्नि स्वेदन की। तो निराग्नि स्वेदन जो होता है दस प्रकार का होता है। अब इस निराग्नि स्वेदन को आपको कैसे याद करना है दोस्तों, निराग्नि का मतलब क्या, विदाउट अग्नि बॉडी के अंदर क्या करना, स्वेदन करना। अब बिना अग्नि के हम स्वेदन कैसे करेंगे? तो दोस्तों बिना अग्नि के आप ऐसा दिमाग में रखिए कि हमें क्या करना पड़ेगा, हम जब जिम करते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर कैसा होता है, गर्मी आती है, स्वेदन होने लगता है। तो हमको क्या करना है, सबसे पहले याद करना है जिम कर रहा है कोई व्यक्ति। अब जिम करने को हम आयुर्वेद में क्या बोलेंगे, व्यायाम। तो सबसे पहला हमारा स्वेदन क्या है, व्यायाम। अब दोस्तों जिम करने के बाद क्या होगा, बॉडी के अंदर क्या होगा, गर्मी बढ़ेगी, उष्णा जो उष्मा रहेगी, जो उष्ण गुण रहेगा उसका वृद्धि होगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट आप याद कर लीजिए उष्ण सदन।
अब दोस्तों जिम करने के बाद क्या होता है, भूख और प्यास भी ज़्यादा लगती है। तो नेक्स्ट आप याद कर लीजिए, भूख लगने को हम बोलते हैं आयुर्वेद के अंदर क्षुधा, तो नेक्स्ट स्वेदन हो जाएगा क्षुधा। और नेक्स्ट है बहुपान, तो ज़्यादा पानी की प्यास लगेगी तो इस तरह से दिमाग में रख लीजिए बहुपान। आगे बात करते हैं दोस्तों, तो जब भी हम जिम करने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, एक जिम ट्रेनर भी होता है जो हमें क्या करता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एक्सरसाइज को सिखाता है। अब जो हमारा जिम ट्रेनर है वो क्या है, हमारा गुरु है जो हमें सिखा रहा है। तो यहाँ पर नेक्स्ट आप याद कर लीजिए गुरु प्रावरण। तो इस तरह से जिम की थीम को दिमाग में रखते हुए आप याद कर लें कि सबसे पहले क्या कर रहे हैं हम, जिम कर रहे हैं तो उसको क्या बोल रहे हैं, व्यायाम। उससे शरीर के अंदर गर्मी बढ़ रही है तो उसको बोल रहे हैं उष्ण सदन। फिर भूख प्यास लग रही है तो क्षुधा और बहुपान। और वहाँ पर एक जिम ट्रेनर है जो हमें सिखाता है तो उसको हम समझ लीजिए कि वो क्या है, हमारा गुरु है, तो उससे याद कर लीजिए गुरु प्रावरण। अब आगे बात करते हैं तो जो जिम है जिसके अंदर हम एक्सरसाइज को सीख रहे हैं उस जिम का नाम क्या है, क्यूबा। क्या नाम है दोस्तों जिम का, क्यूबा। अब क्यूबा वर्ड आपको दिमाग में रखना है। जो क्यूबा वर्ड है उसके के से आपको याद करना है क्रोध, फिर यू से याद करना है उपनाह, फिर बी से याद करना है भय, और ए से आपको दो याद करना है आतप और आहव। क्या किया दोस्तों, जिम का नाम क्या है, क्यूबा। क्यूबा के के से याद किया क्रोध, यू से याद किया उपनाह, बी से याद किया भय, और ए से दो याद कर लिए आतप और आहव। तो इस तरह से आपको निराग्नि स्वेदन जो 10 प्रकार के होते हैं बड़ी आसानी से याद हो जाएंगे। दोस्तों यदि आप स्वेदन को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं कि आप इसका डिटेल पार्ट भी चाहते हैं, तो मैं बहुत जल्दी आपको इसका डिटेल पार्ट भी प्रोवाइड करा दूंगा।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और दोस्तों जिसने भी अभी तक mastermind sameer चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज Subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो दोस्तों इसी तरह आयुर्वेद को पढ़ते रहिए, सीखते रहिए और आयुर्वेद को आगे बढ़ाते रहिए। Thank you.